नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप सभी को पता है कि केवीएस का एग्जाम तो स्टार्ट हो चुके हैं। आप सबका केवीएस का पीआरटी एग्जाम 21 से स्टार्ट है जो 28 तक चलेगा। अब आप सबने बहुत अच्छी तैयारी की, हम सबने बहुत मेहनत की। अब आपको लास्ट टाइम में कुछ गलतियां जो नहीं करनी, एग्जाम हॉल में कौन सी गलतियां नहीं करनी, पेपर देते समय कौन सी गलतियां नहीं करनी है, जिससे आपका एग्जाम बहुत ख़राब हो सकता है। इन्हीं सारे पॉइंट के बारे में डिस्कस करेंगे। अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल कोट के साथ। कर ले सैर दुनिया की ओ गालिब, फिर जिंदगानी कहाँ रह गई जिंदगानी अगर तो फिर नौजवानी कहाँ। मतलब अभी आपके पास जो टाइम है इसी टाइम का यूटिलाइज करिए। अगर आप सोचेंगे कि एग्जाम के बाद मैं बहुत पढ़ लूँगा, बहुत पढ़ लूँगी तो क्या फ़ायदा होगा। अभी जो टाइम है जितनी मेहनत कर सकते हैं अभी करनी है। तो अब हम डिस्कस करेंगे कि कैसे हमें बहुत अच्छे नंबर लाने, क्या गलतियाँ नहीं करनी है। जैसे आपको पता है कि आपका एग्जाम कितना है, वन वन हंड्रेड एट्टी मार्क्स का। अब आपको 180 मार्क्स में अगर आपको पूरी से पूरी की तैयारी करेंगे, एक तो तैयारी नहीं हो सकती। हमें जो भी अपनी प्लानिंग बनानी चाहिए ऐसी बनानी चाहिए व्यवहारिक हो, उसको हम एम्पलीफाई कर पाएँ। तो हमें कोशिश करनी कि हमारे 150 प्लस मार्क्स आ जाएं ताकि हमें इंटरव्यू की कॉल आ जाए। तो उसके लिए हमें क्या करना है, आपको पता है कि जो हिंदी और इंग्लिश ये दोनों सब्जेक्ट ही आपके 60 नंबर को स्कोर करते हैं। अगर आपकी मान लीजिए कि बहुत अच्छी मैथ नहीं है, फिर भी आप 60 में आराम से 55 नंबर स्कोर कर सकते हैं। क्योंकि आप लोगों के कमेंट आ रहे थे कि मेरी मैथ तो बहुत वीक है, क्या करना है। तो आप हिंदी पर फोकस करिए बहुत अच्छे तरीके से, इंग्लिश पर फोकस करिए बहुत अच्छे तरीके से, क्योंकि इसमें आपके ग्रामर पोर्शन के साथ साथ क्या है आपके वोकैब सेशन ये सारी चीज़ें भी हैं। इसके अलावा आपका क्या है, जैसे जीके, जीके में आपके क्या 10 नंबर में आपकी करंट भी है और जीके भी है। तो आपको क्या करना है, बहुत ज़्यादा या तो कुछ करंट के पोर्शन जैसे अवार्ड हो गए, इसके अलावा कुछ स्पोर्ट्स से अवार्ड हुए, अभी जैसे द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है, आपके राजीव गांधी अवार्ड का नाम बदला गया, इससे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की पीडीएफ मैंने टेलीग्राम चैनल पर डाल दी, उनको देख लीजिएगा। इसके अलावा मैंने जीके क्लासेस की पीडीएफ प्लेलिस्ट आपकी अपडेट कर दी, उनको जरूर देख कर जाइएगा। इसके अलावा कंप्यूटर और रीजनिंग आसान आ रही है, पीजीटी में भी आसान आई है, टीजीटी में भी आसान आई है, तो पीआरटी में भी ईजी ही आएगी, इसलिए आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना। लेकिन कंप्यूटर की मैं एक से या दो क्लासेस मैं आपकी लूँगी, उन क्लासेस को देख लीजिएगा। रीजनिंग की प्रैक्टिस से टेलीग्राम चैनल में मिल जाएंगे, तो आप आसानी से कर सकते हैं। अब आपको फोकस करना है आपके पेडागॉजी सेक्शन में। पेडागॉजी सेक्शन के चारों यूनिट को हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है, लीडरशिप यूनिट पे हमने बहुत अच्छे से वर्क किया है। अब आपको उन सारी चीज़ों को रिवाइज करना है और शॉर्ट में कैसे रिवाइज करना है इसके लिए भी मैं आपको 2 से 3 मिनट की वीडियो दे रही हूँ, उनको शॉर्ट में रिवाइज कर कर ही जाइएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल रहे हैं। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि लास्ट टाइम आपकी तैयारी बहुत इंपॉर्टेंट होती है।
और आपको हिंदी इंग्लिश तो आपको पता है कि कैसे स्कोर करना है। इसके अलावा मैथ, मैथ आपको एनसीईआरटी बेस पर के जाना है, क्योंकि आपके प्राइमरी लेवल में बहुत टफ मैथ नहीं पूछी जाएगी। अगर आप एसएससी के मैथ लगा रहे हैं कोई फ़ायदा नहीं है, एनसीईआरटी की पीडीएफ पढ़ लीजिएगा। इसके अलावा जो क्लासेस मैंने लिए उन सारी क्लासेस को देख कर जाइएगा। ईवीएस की क्लास है, ईवीएस आपकी पूरी एनसीईआरटी बेस है, लेकिन इसका जो लेवल रहेगा आपके सिलेबस में बोला गया था ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक का, तो सिर्फ सीटेट का नहीं पढ़ना। तो मैंने पूरी क्लासेस ली, उन सारी क्लासेस को देखिए, इस तरीके से बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करिए। अब लास्ट टाइम में आपको स्ट्रेस नहीं लेना, परेशान नहीं होना, मेहनत आप सबने बहुत की है और आपको आपकी मेहनत का फल मिलेगा। एग्जाम हॉल में टाइम से जाना है, एग्जाम शुरू करने से पहले अपने माँ बाप का नाम लेना, भगवान को याद करना, आप सबने जितनी मेहनत की है उसका फल आपको मिलेगा। अच्छे से पढ़ाई करिए, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you.